Hi guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज का जो मेरा वीडियो है overnight hair serum के ऊपर बनाया है मैंने ये वीडियो। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले मेथी ले लेंगे, मेथी के दाने, और हम ले लेंगे दूसरा ऑप्शन है हमारे पास kalonji के दाने। ठीक है, तो आप चाहे तो इसको क्रश भी कर सकते हैं, क्रश करके आप इसको पानी के अंदर डाल के उबाल सकते हैं, या फिर आप इसको नॉर्मल भी उबाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने दोनों चीज़ों का यूज़ कर लिया है। तो एक बाउल के अंदर हम इसको उबाल लेंगे थोड़ी देर के लिए। तो जब ये उबाल आ जाएगा इसके अंदर, तो जितने भी प्रोटीन्स वगैरह होंगे kalonji के दानों में और मेथी के दानों में, वो सारा पानी के अंदर घुल जाएगा। तो जो मेथी है इसके अंदर विटामिन सी होता है और काफ़ी सारे प्रोटीन होते हैं जो बालों को पोषण देता है। साथ में kalonji के अंदर भी काफ़ी सारे विटामिन प्रोटीन पाए जाते हैं जो कि बालों को हेल्दी बनाता है, स्कैल्प को मजबूत बनाता है और बालों को टूटने से भी बचाता है। तो ये मेरा सीरम तैयार हो चुका है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको एक थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ दिया था ताकि ये ठंडा हो जाए, गरम-गरम नहीं लगाना है इसको बिल्कुल भी। तो आप इसको ऐसे छोड़ दीजिए। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसको छान लीजिए, या तो आप इसका पानी अलग कर लीजिए गिलास के अंदर, या छान सकते हैं। तो मैंने इसके पानी को अलग कर लिया था गिलास के अंदर। तो जो मेथी है, मेथी में प्रोटीन और विटामिन सी होता है, जो कि मैंने अभी बताया आपको, जो कि स्कैल्प को हेल्दी रखने के साथ बालों को घना और लंबा करने में भी हेल्प करता है। इसके अलावा मेथी के बीजों में आयरन की अच्छी मात्रा होती है, जो कि ब्लड सर्कुलेशन को सही करता है और बालों को अंदर से भी मजबूत बनाता है। तो मैंने ये खाली बॉटल ले ली थी, मार्केट वगैरह में आपको ये ईज़िली मिल जाती है, दस या बीस रुपए की मिलती है ये बॉटल। तो आप घर में ना हो तो आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं इस बॉटल को। तो ये खाली बोतल भी मिल जाती है मार्केट में। इसके बाद जो मैंने पानी को अलग किया था, तो वो पानी मैंने इसके अंदर बॉटल में डाल लिया है, स्प्रे बॉटल में। तो ये देख सकते हैं आप, मेरा सीरम रेडी हो चुका है। तो क्या आप जानते हैं, kalonji के बीजों का तेल कई तरह के anti inflammatory, anti fungal, anti bacterial, antiviral, इन सभी गुणों से भरपूर होता है। इसके साथ ही यह फ्री रेडिकल्स से आपके बालों को, स्कैल्प की सुरक्षा करता है। ऐसे में स्कैल्प को हेल्दी बनाए रखने के लिए kalonji का तेल या फिर kalonji के बीजों का यूज़ करें तो ये बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, आपको पता ही है। तो गाइज़ मैंने बालों को सुलझा लिया है, ऑलमोस्ट सुलझा ही रही हूँ अपने बालों को। तो आप बालों को सुलझाने के लिए कम से कम आप जो ये कोम्ब आता है आप इस कॉम्ब का यूज़ करिएगा जो मैं यूज़ कर रही हूँ डी टैंगल के लिए। तो ये सीरम मैं अब बालों में लगाना स्टार्ट करूँगी। तो आप चाहें तो इसको ओवरनाइट रख सकते हैं, रात में आप लगाकर सो सकते हैं, ठीक है, इसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैंने क्या करा था, लेकिन इसको मैंने तीन घंटे के बाद वॉश कर लिया था। ये वैसे ओवरनाइट सीरम है, आप इसको रात में लगाकर सो सकते हैं, बालों में कोई भी कहीं भी किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। रात भर ये बालों में रहेगा तो ये बालों में ऑब्जर्व करेगा, बालों को अंदर से पोषण देने देगा ये। तो रात भर रहेगा तो काफ़ी सारे जो प्रॉब्लम्स होती है बालों की, स्कैल्प की डैंड्रफ और झड़ना, ये सभी को रोकेगा। तो मैंने तीन घंटे के बाद वॉश कर लिया था। तो अगर आप जल्दबाजी में हैं, कहीं जाना है तो आप तीन घंटे पहले ये सीरम यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसके फ़ायदे ज़बरदस्त देख सकते हैं। तो गाइज़ इसी के साथ जो kalonji में मौजूद पोषक तत्व बालों को झड़ने से रोकते हैं, बालों को घना और स्वस्थ बनाते हैं। kalonji के बीज बालों को दोबारा उगाने में भी कारगर होते हैं, हेल्प करते हैं बहुत ज़्यादा। वहीं पर जो मेथी के बीज होते हैं, मेथी में हाई प्रोटीन और निकोटिनिक एसिड होता है जो बालों को झड़ने से रोकता है। तो सीरम मैं अपने बालों में लगा चुकी हूँ और इसके बाद मैंने बालों को एक टेल बना लिया है, बालों को बांध लिया है। आप इसको लगाकर सो सकते हैं, ठीक है, या फिर आप इसको तीन घंटे बाद वॉश कर ले। और इसका जो सीरम मैंने बनाया है, मैंने इसको फेस पर भी लगाया है। और इसके बाद आप देख सकते हैं बालों को धोने के बाद बालों में कैसी शाइन आ चुकी है। इसे पहले वीडियो में मैंने जो विटामिन ई कैप्सूल का यूज़ बताया है बालों के लिए, उससे भी काफ़ी ज़्यादा मेरे बालों में असर हुआ है, आप देख सकते हैं। उसको मैंने यूज़ किया था, इससे पहले वाली वीडियो में है वो। और इसके बाद फिर मैंने ये मेथी और kalonji का सीरम बना के रेडी किया। इसके बाद मैंने इसका यूज़ किया अपने बालों में। तो घर के अंदर जो ऑर्गेनिक चीज़ें होती हैं, रेमेडीज़ वगैरह आप यूज़ करते हैं तो काफ़ी फ़ायदा होता है इसे लगाने से। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो।